नमस्कार दोस्तों, 20 अप्रैल 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। कौन कौन से इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स डिस्कस करेंगे? पहला है demolition drive violate international law. देखिए, हुआ यह था कि जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के अगेंस्ट प्रोटेस्ट हुए थे तो उत्तर प्रदेश से ऐसी कुछ न्यूज निकल के आई थी कि भाई जो रायोटर्स ने पार्टिसिपेट किया था इन प्रोटेस्ट में उनके घर वगैरह को बुलडोज किया गया। अभी रिसेंटली नाव रामनवमी के दौरान मध्य प्रदेश के अंदर भी ये न्यूज निकल के आ रही है कि जो रायोटर्स थे स्पेसिफिकली एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के, इनके घरों को यहाँ पे बुलाया गिराया गया। हालाँकि सरकार ने क्लैरिफिकेशन दिया है, अथॉरिटीज ने क्लैरिफिकेशन दिया है कि हम उन घरों को गिरा रहे हैं जो इंक्रोचमेंट है, जो बिल्डिंग्स इलीगल, जो घर इलीगल तरीके से बने हुए उनको गिरा रहे हैं। बट बहुत सारे लोगों को बोलना है कि एक स्पेसिफिक कम्युनिटी जो रायोटिंग कर रही थी उसके घरों को यहाँ पे गिराया जा रहा है। और अब कुछ ऐसी ही न्यूज दिल्ली से भी निकल के आ रही है कि भाई दिल्ली में भी कुछ ऐसा किया जाएगा, जहांगीरपुरी में वायलेंस हुआ है ना। तो इस प्रकार की डेमोलिशन ड्राइव्स इंटरनेशनल लॉ को वायलेट करती हैं, ऐसा बोलना प्रभाष रंजन साहब का और अमन कुमार साहब का। एक सेंसिटिव आर्टिकल है, इसको समझेंगे, ऑथर के व्यू पॉइंट मैं आपको बताऊँगा। नेक्स्ट आर्टिकल है time to set price distortions right. भैया ओवरऑल इकोनॉमी को आगे बढ़ाने के लिए सिर्फ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को ही इंप्लीमेंट नहीं करना है, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को भी कम करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये जो पूरा आर्टिकल है वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के साथ साथ कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को कम करने की बात बोलता है, उसके आइडियाज देता है। अजय शंकर साहब जो कि फॉर्मर सेक्रेटरी हैं डीआईपीपी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, इन्होंने इस आर्टिकल को लिखा है। देखिए प्रो गवर्नमेंट आर्टिकल नहीं है, कुछ पॉइंट्स पे सरकार को क्रिटिसाइज किया जा रहा है, समझने की कोशिश करेंगे इनके व्यू पॉइंट सही है गलत है क्या है। फिर नेक्स्ट है an unwarranted delay, governor silence is not sending the bill to the president seeking NEET exemption is inexplicable. सितंबर के लगभग पे तमिलनाडु की सरकार ने नीट बिल पास किया था, जिसके चलते तमिलनाडु के जो सरकार है, राज्य सरकार के, वहाँ पे एडमिशन नीट के हिसाब से नहीं होगा, तमिलनाडु अपने क्राइटेरिया के हिसाब से करेगा, वो बारहवीं के नंबर के बेसिस पे। तो ये जो पर्टिकुलर बिल है ये कई महीनों तक आर एन रवि जो कि गवर्नर है तमिलनाडु के, उनके पास पड़ा रहा। आर एन रवि ने एक फरवरी को इसको वापस भेज दिया। फिर से ये जो तमिलनाडु की असेंबली उसने सात या आठ फरवरी के लगभग बिल पास करके फिर से आर एन रवि के पास भेजा और तब से ये बिल आर एन रवि के पास पेंडिंग है। आर एन रवि ना इसको एसेंट दे रहे हैं और ना ही इसको प्रेसिडेंट को फॉरवर्ड कर रहे हैं। तो इस पॉइंट को लेके यहाँ पे रिसेंटली एक चाय पे चर्चा ऑर्गेनाइज की थी आर एन रवि में, जिसमें एम के स्टालिन और उनकी कैबिनेट ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया। तो इस पर्टिकुलर न्यूज को देखेंगे। फिर अगली न्यूज है an honest reckoning, India must get experts to independently investigate excess deaths. देखिए WHO के जो चीफ हैं टेड्रोस गैब्रेसिस, ये आए हुए हैं इंडिया, ठीक है ना। जो ग्लोबल आयुष इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन समिट हो रही है ना गुजरात में, जिसको मोदी जी इनॉग्रेट कर रहे हैं, मैंने कल आपको करंट अफेयर्स में बताया भी था, उसमें आपके ये टेड्रोस गैब्रेसिस साहब पार्टिसिपेट करेंगे। गुजराती में इन्होंने मोदी जी को एड्रेस किया, वो सब न्यूज काफी आ रही है। लेकिन at the same point of time WHO एक ऐसे मुद्दे को खंगाल रहा है जिससे भारत सरकार नाराज है, और वो ये है कि कोविड के चलते कितनी मौतें हुई इंडिया के अंदर। तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल को देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। And if possible for you friends, click the join button, that would be specifically very very helpful. तो चलिए शुरू करते हैं। India should focus on reducing cost of doing business, ये यहाँ पे हेडिंग बताई जा रही है। देखिए बात यह है, रिफॉर्म्स का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? रिफॉर्म्स का ऑब्जेक्टिव होता है कि पहले इकोनॉमी में जो माइक्रो मैनेजमेंट हुआ है उसके चलते जो डिस्टॉर्शन है, इन डिस्टॉर्शंस को हटाना, जो कमियाँ हैं उन कमियों को हटा के सिस्टम को और स्ट्रीमलाइन करना, स्मूदन करना। ठीक है भाई। अब इंटरनल इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन के बाद जो इंटरनेशनल ट्रेड की तरफ ओपननेस हुई है, इन्वेस्टमेंट की तरफ ओपननेस हुई है, इससे एक ओपन फ्री मार्केट निकल के आया है और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस आगे चल रहा है। ये सरकार की एक प्रायोरिटी है कि हमको बिजनेस को स्ट्रीमलाइन करना है, लेकिन at the same point of time author यहाँ पे बोल रहा है कि बिजनेस को स्ट्रीमलाइन करने के साथ कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को भी स्ट्रीमलाइन करिए। तो ऑथर क्या बोल रहा है कि भाई यहाँ पे कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को आप कैसे कम कर सकते हो, तो ये जो government policy induced pricing distortion है इसको कम करो। जो गवर्नमेंट की पॉलिसी के चलते प्राइसेस बढ़ गई हैं चीजों को, इसको यहाँ पे कम करने की जरूरत है, तब जाके हम डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन में जो डिसएडवांटेज है इसको हटा पाएँगे और रियल सेंस में जॉब क्रिएशन कर पाएँगे। तब जाके इंडिया एक मैन्युफैक्चरिंग हब बन पाएगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन यहाँ पे प्रॉपर तरीके से हो पाएगा। मतलब सरकार की पॉलिसीज में इन्होंने यहाँ पे इश्यू उठा दिए। इनका ये बोलना है कि भाई बहुत सारे पॉलिटिकल पंडित्स का ऐसा बोलना है कि रिफॉर्म्स, देखिए जब क्राइसिस आती है तब रिफॉर्म्स आते हैं, तो क्राइसिस के समय पे ही हमें रिफॉर्म्स लेके चलने चाहिए, लेकिन एक लिमिट से ज्यादा रिफॉर्म्स टेढ़े पड़ सकते हैं, ऑथर ये बोल रहा है। और इसके लिए ऑथर एग्जाम्पल कोट कर रहा है तीन फार्म लॉस का। ये जो तीन फार्म लॉस थे जो ऑर्डिनेंसेस के थ्रू आए थे, इनको सरकार को वापस लेना पड़ा। तो कहीं ना कहीं ऑथर यही बताने की कोशिश कर रहा है कि ठीक है भाई, आप पॉलिसी को लेके आ रहे हैं क्राइसिस के समय पे रिफॉर्म्स के तौर पे, ठीक है, लेकिन ये रिफॉर्म सोचे समझे होने चाहिए, नहीं तो बैकफायर कर सकते हैं, जैसे कि ये तीन फार्म लॉज बैकफायर कर गए हैं। अब एक्चुअली में यहाँ पे सरकार की कौन सी पॉलिसीज को ऑथर क्रिटिसाइज करने की कोशिश कर रहा है बिजनेस के पर्सपेक्टिव में, इसको समझते हैं। सबसे पहला है price distortion in petrol diesel. देखिए ये बात तो बिल्कुल सही है, पेट्रोल और डीजल के दाम बहुत हद तक बढ़े हुए हैं। एक individual user, as an individual user मैं आपको बता रहा हूं कि मुझे सोचना पड़ रहा है भाई मैं कार से ऑफिस जाऊँ या ना जाऊँ, जब मेरी ऑफिस का डिस्टेंस 40 किलोमीटर है और जो पेट्रोल आ रहा है वो एक सौ बीस रुपए प्रति लीटर में आ रहा है। तो एनर्जी आज की डेट में मॉडर्न इंडस्ट्रियल इकोनॉमी की बेसिक रिक्वायरमेंट है। सबको, जितने भी लोग हैं, चाहे इंडिविजुअल कंज्यूमर्स हो पेट्रोल डीजल के, चाहे आप कह लो बिजनेस कंज्यूमर्स हो, लॉजिस्टिक के लोग हो, सब कहीं ना कहीं बढ़ते तेल और डीजल के दामों से परेशान है। अब शुरुआत में क्या होता था कि जो कारें होती थी वो लग्जरी गुड थी, और इसीलिए आप देखो पेट्रोल के ऊपर एक्साइज ड्यूटी ज्यादा होती थी, लेकिन जो डीजल होता था वो बस वगैरह में यूज होता था। तो डीजल को एसेंशियल नीड ऑफ ट्रांसपोर्ट की तरह देख के सरकार ने डीजल के दाम पेट्रोल से कम रखे। लेकिन जब डीजल के दाम पेट्रोल से कम हुए तो कारें और एसयूवी डीजल में बनना शुरू हो गई, और भैया डीजल वाली कार एसयूवी तेजी से बिकना शुरू हो गई। तो सरकार को समझ में आया यार ये आइडिया तो उल्टा पड़ गया। तो आज की डेट में पेट्रोल और डीजल के दाम में कोई बहुत खासा बड़ा फर्क नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली पेट्रोल के दाम ज्यादा रखना, डीजल के दाम कम रखना। सरकार को लगा कि बस वगैरह में चलेंगे लोग, लेकिन कंपनियों ने डीजल की ही कारें एसयूवी निकाल दी और आज की डेट में वो धड़ल्ले से बिकती हैं। क्यों? क्योंकि डीजल के दाम कम है। अब यहां पे हमको समझना है कि ये जो सरकार ने पेट्रोल और डीजल के ऊपर हाई टैक्सेस लगाए हैं, ये गड़बड़ है। जो सबसे पहला पॉलिसी कमी बताई जा रही है यहाँ पे सरकार की ऑथर के द्वारा, वो ये है कि पेट्रोल डीजल के ऊपर जो हाई टैक्सेस है इनको हटाने की जरूरत है। इतने ज्यादा टैक्सेस हाई हैं कि इनको जीएसटी के एम्बिट से बाहर रखा गया है। इनफैक्ट सिर्फ राज्य की सरकार नहीं, केंद्र की सरकार भी चाहती है कि जो पेट्रोल डीजल है जीएसटी के एम्बिट से बाहर रहे। उसका रीजन ये है कि अगर ये जीएसटी के अंदर आते हैं तो जो मैक्सिमम टैक्स लगेगा पेट्रोल डीजल के ऊपर वो होगा 28% का, और 28% के टैक्स के बाद भी जो पेट्रोल का दाम होगा मार्केट में होगा साठ रुपए प्रति लीटर। अभी के लिए कितना है? एक सौ बीस रुपए प्रति लीटर। मतलब आप समझ सकते हो कि केंद्र की सरकार का एक्साइज टैक्स और राज्य की सरकार के टैक्स ने ओवरऑल पेट्रोल डीजल के दाम बहुत ज्यादा बढ़ा रखे हैं। अगर जीएसटी के अंदर आएगा पेट्रोल डीजल, दाल बहुत कम हो जाएंगे। ना राज्य की सरकार चाहती है कि जीएसटी के अंदर आए और ना ही केंद्र की सरकार चाहती है। इससे हुआ क्या, रिटेल कस्टमर्स जो कि अपनी बाइक में और कार में पेट्रोल डलवाते हैं उनके लिए तो चीजें महंगी हो ही रही हैं, साथ साथ वो लोग जो कि रोड ट्रांसपोर्ट में इन्वॉल्व है उनके लिए भी चीजें महंगी हो रही हैं। लॉजिस्टिक के कॉस्ट बढ़ रहे हैं और लॉजिस्टिक्स बहुत जरूरी है। भाई देखो आप समझो, जब मान लीजिए हमने इंडिया से कोई चीज बाहर एक्सपोर्ट की, अब मान लो जो प्रोड्यूसर है वो है मध्य प्रदेश में, और वो मध्य प्रदेश वाला कलकत्ता के पोर्ट से या मुंबई के नावा शेवा पोर्ट से अपना सामान बाहर एक्सपोर्ट कर रहा है, तो मध्य प्रदेश से पोर्ट तक पहुंचाने का जो खर्चा है वो भी तो इंक्लूडेड होगा ना एक्सपोर्ट कॉस्ट में। समझ रहे हो ना बात को? मतलब वो अपनी जेब से तो देगा नहीं एक्सपोर्टर, तो उसके चलते जो हमारे प्रोडक्ट्स है वो इंटरनेशनल मार्केट में हो जाएंगे महंगे और हम वियतनाम और फिलीपींस जैसी कंट्रीज के साथ उतनी इफेक्टिवली कॉम्पीट नहीं कर पाएंगे। वियतनाम, फिलीपींस, बांग्लादेश, चाइना, ये सब हमको एक्सपोर्ट में कंपटीशन दे रहे हैं। तो ये जो लॉजिस्टिक्स के कॉस्ट है इनको कम करना जरूरी है, और ये हम कम कैसे कम कर सकते हैं? जब हम पेट्रोल डीजल के दाम कम करेंगे। ये एक फैसेट हो गया। दूसरे फैसेट की बात करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्राइसिंग। देखिए क्या आज की डेट में 50% से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी को पैदा करने के लिए चाहिए होता है कोल। हम लोग 50% से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी कोल से पैदा कर रहे हैं और कोल के ऊपर चार सौ रुपए प्रति टन का सेस लगाया गया है, ताकि इससे जो पैसा निकलेगा उसको हम रिन्यूएबल एनर्जी और इकोनॉमी के डीकार्बोनाइजेशन में लगाएंगे। तो अब इससे हो क्या रहा है, हो इससे ये रहा है कि अगर आप कोयला महँगा कर रहे हो तो कोयला से जो पैदा होने वाली इलेक्ट्रिसिटी है ना, वो इलेक्ट्रिसिटी भी महँगी हो जाएगी। तो अभी के लिए जो कोल कंज्यूम हो रहा है, उसको जो भी कंज्यूम कर रहा है वो चालीस हजार करोड़ रुपए तक का सेस दे रहा है। अब इस चालीस हजार करोड़ को सरकार भले ही डेवलपमेंटल आउटकम्स में लगा रही, लेकिन at the same point of time ये चालीस हजार करोड़ जो आप कह लो कंपनीज हैं, बिजली पैदा करने के बाद कंज्यूमर से ही वसूल कर रही हैं, तो इनडायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी के दाम हो रहे हैं यहाँ पे महँगे। फिर रेलवेज की बात की जाए, अब रेलवे के अंदर आपने सुना होगा कि जो पैसेंजर ट्रेन हैं और जो आप कह लो कि जो फ्रेट ट्रेन हैं, एक तो होती मालगाड़ी जिसमें सामान रेलवे में एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर किया जाता है, एक लोग जो जाते हैं, तो जो लोग जाते हैं उसको पैसेंजर बोल लो, जो सामान जाता है उसको फ्रेट बोल लो। अब पैसेंजर ट्रेन में जो फेयर्स हैं लोगों के, वो एक लिमिट से ज्यादा बढ़ाए नहीं जा सकते। तो क्या कर रही है सरकार की जो फ्रेट है उसको बढ़ा रही है। मतलब रेलवे से अगर आपको सामान एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना है तो ज्यादा पैसा देना पड़ेगा। और रेलवे से बहुत हद तक कोयला ट्रांसफर होता है, कोल माइन से पावर प्लांट्स तक। तो पैसेंजर ट्रेन में आप पॉलिटिकल पर्पजेस से दाम नहीं बढ़ा सकते हो, तो आप क्या कर रहे हो, दाम बढ़ा रहे हो फ्रेट वाले एलिमेंट से रेलवेज के। और इससे क्या हो रहा है कि जो चीजें ट्रांसफर हो रही है उनके लॉजिस्टिक कॉस्ट बढ़ रहे हैं, खासकर जो कोयला ट्रेन के थ्रू ट्रांसफर हो रहा है उसके लॉजिस्टिक कॉस्ट बढ़ रहे हैं। तो वो लॉजिस्टिक कॉस्ट फाइनल तौर पे आपको लोगों को जो सर्विसेज मिल रही है, जो इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है ना, वो इंक्रीज दाम पे मिलेगी। तो कहीं ना कहीं इन सब चीजों का इंपैक्ट फाइनल बेसिस पे लोगों की जेब पे जा रहा है। तो ये सब चीजों के चलते ऑथर यहाँ पे आइडेंटिफाई करने की कोशिश ये कर रहा है, चाहे रेलवे की बात कर लो, इलेक्ट्रिसिटी की बात कर लो, पेट्रोल डीजल की बात कर लो, कि भाई देखिए अगर आपको इंडिया के अंदर बिजनेस को अफोर्डेबल बनाना है, आप चाहते हो कि इंडिया एक बड़े मैन्युफैक्चरिंग हब की तरह निकल के आए, हमारी कॉम्पिटिटिवनेस इंटरनेशनल मार्केट से बनी रहे, हमारा मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ तेजी से हो, हम जॉब ज्यादा तेजी से पैदा करें, तो हमें कहीं ना कहीं इन पॉलिसी डिसएडवांटेजेस को हटाना पड़ेगा, पेट्रोल डीजल के दाम घटाने पड़ेंगे, इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर जो सेस है उसको हटाना पड़ेगा, रेलवेज में जो एक्स्ट्रा फ्रेट चार्जेस हम डाल रहे हैं उसको हटाना पड़ेगा। ये पॉलिसी जब तक सही नहीं होगी तब तक बिजनेस कॉम्पिटिटिवनेस इंडिया के अंदर नहीं आ पाएगी। फिर कुछ और बात भी कर रहे हैं कि भाई रियल एस्टेट में जो लैंड के दाम है वो एक लिमिट से ज्यादा बढ़ गए इंडिया के अंदर, क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है नहीं उसके ऊपर, जरूरत से ज्यादा लैंड के दामों ने भी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और नए बिजनेस जनरेशन को काफी हद तक मुश्किल कर दिया है। और ये सब बोल के ऑथर ये क्वेश्चन बोलने की कोशिश कर रहे हैं एंड में कि देखिए इंडिया के अंदर गवर्नमेंट जॉब्स ना के बराबर है। तो कोई ये सोच रहा है कि गवर्नमेंट जॉब बढ़ा के आप देश की इतनी बड़ी आबादी को नौकरी दे दोगे तो ऐसा होने वाला नहीं है। अगर इंडिया के अंदर कोई एक सेक्टर जॉब्स क्रिएट कर सकता है तो वो है प्राइवेट सेक्टर। जैसे प्राइवेट एंटरप्राइजेस को आपको खुल के मदद देनी पड़ेगी, ऐसा ऑथर यहाँ पे व्यू पॉइंट दे रहा है। ठीक है भाई, तो ये आर्टिकल हमने डिस्कस किया, अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। Governor silence in not sending the bill to the president seeking NEET exemption is inexplicable.
तो वही आर एन रवि वाला मुद्दा गवर्नर वर्सेस जो चीफ मिनिस्टर वाली जो डिबेट है वो यहाँ पे चालू है। National eligibility cum entrance test से रिलेटेड नियम कानूनों को जो तमिलनाडु की सरकार है वो बदलने की कोशिश कर रही है और उसके लिए जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया, सितंबर 2021 में एक आप कह लो बिल पास किया, नीट बिल तमिलनाडु की सरकार ने। इस बिल को तमिलनाडु की सरकार ने गवर्नर के पास भेजा। गवर्नर से ये एक्सपेक्टेड था कि वो प्रेसिडेंट को फॉरवर्ड करेंगे, क्योंकि नीट से रिलेटेड नियम कानून केंद्र की सरकार ने बनाए, इनको चेंज करना है तो प्रेसिडेंट का एसेंट लगेगा। भाई सितंबर से लेके फरवरी की शुरुआत तक आर एन रवि इस बिल को अपने पास लेके बैठे रहे। फिर उन्होंने बिल को वापस री कंसीडरेशन के लिए तमिलनाडु की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के पास भेज दिया। एक हफ्ते के अंदर फिर से तमिलनाडु की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने बिल को पास किया और 8 फरवरी को फिर से इस बिल को आर एन रवि के पास भेज दिया। और 8 फरवरी से लेके आज हो गई है लगभग 20 अप्रैल और ये बिल अभी भी आर एन रवि के पास पेंडिंग पड़ा हुआ है। अब इस बात को लेकर नाराजगी है तमिलनाडु के अंदर। तमिलनाडु के लोगों का ये बोलना है कि भाई क्या चक्कर है ये यहाँ पे, क्यों ये जो गवर्नर्स हैं ये बिल को लंबे समय तक अपने पास पेंडिंग रखते हैं, खासकर नीट जैसे बिल जहां पे बच्चों के एडमिशन का सवाल उठाया गया। आर्टिकल 200 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर आर एन रवि यहाँ पे इसको खुद से अप्रूवल नहीं दे सकते। आर एन रवि को ये पर्टिकुलर बिल प्रेसिडेंट को रिकमेंड करना ही होगा, क्योंकि यहाँ पे चूंकि नीट बिल के ऊपर बात हो रही है और ये कानून केंद्र की सरकार ने बनाया है तो प्रेसिडेंट के अप्रूवल के बिना तो तमिलनाडु के अंदर ये कानून लागू हो नहीं सकता और जल्द लागू होने भी नहीं देगी केंद्र की सरकार, चूंकि फिर इस हिसाब से तो हर राज्य की सरकार एक बिल पास करेगी और नीट को बाईपास कर देगी। ठीक है भाई, तो अब यहाँ पे आर एन रवि के साथ अभी रिसेंटली ऐसा हुआ क्या कि हम लोग ओवरऑल इस पर्टिकुलर मुद्दे के ऊपर बातचीत कर रहे हैं। तमिल न्यू ईयर डे था 14 अप्रैल को और इसके लिए गवर्नर ने अपने रेजिडेंस पे एट होम पे एक टी ऑर्गेनाइज की थी और एक गेस्चर की तरह यहाँ पे जो तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर और जो उनका कैबिनेट है उनको आना था आर एन रवि साहब के घर पे और बैठ के बातचीत करनी थी, लेकिन ना चीफ मिनिस्टर आए और ना ही उनके कैबिनेट मिनिस्टर्स आए, वो दोनों ही इस मीटिंग से दूर रहे। एक्चुअली इस पर्टिकुलर इवेंट पे जो नेशनलिस्ट पोएट हैं तमिल के सुब्रमण्य भारती, इनकी स्टैचू की अनवीलिंग भी थे, उसके बावजूद यहाँ पे एम के स्टालिन साहब नहीं आए। तो ये जो तमिलनाडु में गवर्नर वर्सेस चीफ मिनिस्टर वाली डिबेट है ये नई नहीं है। जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे में भी कुछ ऐसा हुआ था। उस समय की जो चीफ मिनिस्टर थी जयललिता जी और उनके कैबिनेट ने भी कस्टमरी टी, जो कि उस समय के गवर्नर एम चन्ना रेड्डी ने रिपब्लिक डे पे ऑर्गेनाइज की थी, उसमें पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया। हालांकि इस बार ये जो एम के स्टालिन साहब हैं, इन्होंने दो मिनिस्टर्स को इनिशियली बातचीत करने के लिए भेजा, मतलब इस टी वाले चर्चा से पहले दो मिनिस्टर्स, एक थंगम थेनारासु, एक मा सुब्रमण्यम, ये दोनों गए आर एन रवि के पास बात करने और नीट के ऊपर मोस्ट प्रॉब्ली उन्होंने बात की। अगर गवर्नर आर एन रवि की तरफ से नीट के इशू पे कुछ पॉजिटिव रिप्लाई मिलता तब शायद एम के स्टालिन साहब और बाकी जो इनकी कैबिनेट थी वो चाय पे जाती। पर चूँकि गवर्नर की तरफ़ से कोई प्रॉपर रिप्लाई मिला नहीं तो यहाँ पे स्टालिन साहब और उनकी कैबिनेट साहब बातचीत नहीं करने गए, टी के ऊपर अटेंड ही नहीं करने गए किसके पास? आर एन रवि के पास। हालाँकि ऐसा नहीं कि कोई और नहीं आया, जो चीफ सेक्रेटरी थे टीवी वेंकट रमन ये आए, कुछ सीनियर गवर्नमेंट और पुलिस ऑफिसर्स आए, तो कुछ लोगों ने ओवरऑल इस टी को अटेंड किया, बट मेन चीफ मिनिस्टर और उनकी कैबिनेट ने किया ही नहीं। गुस्सा क्या था इनका? अच्छा, एक मैं करेक्शन कर दूँ यहाँ पे, ये जो टीवी वेंकट रमन चीफ सेक्रेटरी की बात हो रही हो, जो सीनियर गवर्नमेंट और पुलिस ऑफिसर्स गए थे पहले चन्ना रेड्डी से मिलने के लिए, पहले की बात हो रही जयललिता के समय पे। बेसिकली यहाँ पे कंपैरिजन किया जा रहा है पहले का कि कैसे जयललिता जी ने यहाँ पे अपनी एंगेजमेंट की थी, कैसे स्टालिन कर रहे हैं। तो रिपब्लिक डे में जब फ्लैग होस्टिंग का समय था, तब जयललिता जी और इनके दो कलीग्स we are Nedunchezhiyan और ई मधुसूदन फ्लैग होस्टिंग के टाइम पे प्रेजेंट थे। शाम को टी के टाइम पे वो गवर्नर के साथ प्रेजेंट नहीं थे। लेकिन यहाँ पे ओवरऑल अगर आप देखो तो जो एम के स्टालिन साहब हैं, इन्होंने पहले नीट के इशू के रिस्पेक्ट में भेजा अपने दो मिनिस्टर्स को, जब कुछ पॉजिटिव नहीं मिला तब उन्होंने टी स्किप की। ये कोई रिपब्लिक डे का इवेंट नहीं था, जयललिता जी मोस्ट प्रॉब्ली इसलिए गई होंगी फ्लैग होस्टिंग में, चूँकि वो देश को और नेशनल फ्लैग को डिसरिस्पेक्ट नहीं देना चाहती थी, बट गवर्नर के जो इश्यूज थे वो तो थे, इसलिए उन्होंने अटेंड नहीं की। स्टालिन साहब ने भी यहाँ पे अटेंड नहीं किया। और अक्सर कर मद्रास के अंदर, सॉरी चेन्नई के अंदर कहना चाहिए, मद्रास पहले नाम था, तमिलनाडु के अंदर गवर्नर वर्सेस चीफ मिनिस्टर वाली जो डिबेट है वो अलाइव हो जाती है। पहले भी वाइस चांसलर और मद्रास यूनिवर्सिटी के अपॉइंटमेंट को लेके भी लड़ाई हुई है राजभवन के बीच में, सरकार के बीच में। जनवरी 1994 की बात है, एक बिल अडॉप्ट किया गया असेंबली में जिसने चीफ मिनिस्टर को चांसलर ऑफ यूनिवर्सिटीज बना दिया गवर्नर के बजाय। तो मतलब अक्सर कर गवर्नर वर्सेस चीफ मिनिस्टर की लड़ाई यहाँ पे चलती है। अब ओवरऑल ये जो टी होस्ट की थी यहाँ पे तमिल नेशनल डे पे गवर्नर पे, इस पे पार्टिसिपेट तो नहीं किया स्टालिन साहब ने, लेकिन मीटिंग को स्किप करने के बाद गवर्नमेंट को एक स्ट्रॉन्ग वर्डेड चिट्ठी लिखी, एक वेल ड्राफ्टेड लेटर लिखा गवर्नर को स्टालिन साहब ने। इन्होंने बोला कि भाई देखो, मीटिंग से पहले मैंने अपने दो मिनिस्टर्स को तुम्हारे पास भेजा, तुमसे नीट पे लेके कुछ पॉजिटिव हमें आ, मतलब इंफॉर्मेशन की उम्मीद थी, आपकी तरफ से कोई पॉजिटिव इंफॉर्मेशन आई नहीं। हमारी तमिलनाडु की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की भी कुछ गरिमा है, अगर हमने बिल पास करके आपके पास भेजा है तो आपका ये कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उस बिल के ऊपर कुछ एक्शन लें। आप उस बिल को अपने पास लेके बैठ गए हो तो इस केस में हम आपकी टी होस्टिंग इवेंट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। आप इस बिल को पेंडिंग रख के collective will of the society as well as the will of the legislative assembly को इग्नोर कर रहे हो, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर में सही नहीं है। मतलब एम के स्टालिन साहब बहुत जबरदस्त तरीके से अपनी स्ट्रेटजीज को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट कर रहे हैं, ठीक है ना। वो अटेंड भी नहीं कर रहे हैं, इससे अपना गुस्सा भी दिखा रहे हैं और साथ साथ अपने गुस्से के रीजंस को भी प्रॉपर तरीके से लिख के भेज रहे हैं ताकि लोगों को पता चल पाए कि रियल पिक्चर एक्चुअली में यहाँ पे हो क्या रहा है।
तो कुल मिला के ये एक इशू है जो मैंने आपको बताया है। ये सब इसलिए न्यूज में निकल के आए चूंकि तमिल नेशनल डे था 14 अप्रैल को, उसके लिए ओवरऑल मीटिंग होनी थी, चाय पे चर्चा थी और चाय की इस चर्चा में स्टालिन साहब और उनके कैबिनेट वाले आए नहीं। और क्यों नहीं आए ये भी यहाँ पे स्टालिन साहब ने बोल दिया। बेसिकली तमिलनाडु की कैबिनेट और स्टालिन साहब का ये बोलना है कि हमें पता है कि आप इसको अप्रूवल नहीं दे सकते, कम से कम प्रेसिडेंट के पास तो फॉरवर्ड कर दो इसको, लेकिन प्रेसिडेंट के पास भी ये पर्टिकुलर बिल पास नहीं कर रहे हैं आर एन रवि साहब। ये यहाँ पे मुद्दा उठाया जा रहा है। ठीक है भाई। फिर नेक्स्ट है an honest reckoning, India must get experts to independently investigate excess death. तो भैया Tedros Ghebreyesus director general of World Health Organization Gujarat में आए हुए ग्लोबल आयुष इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन समिट के लिए। और ये एक ऐसा समय है जब इंडिया और WHO एक बात को लेकर झगड़ रहे हैं कि कोविड की वजह से कितने लोग मरे हैं 2020-21 में। 2020 में ऑर्गेनाइजेशन ने कंप्यूट किया कि 3 मिलियन लोग, लगभग 30 लाख लोग कोविड की वजह से मरे हैं। ठीक है, लेकिन कंट्रीज ने रिपोर्ट किए थे 1.8, मतलब 18 लाख ओवरऑल रिपोर्टिंग थी अलग-अलग कंट्रीज की तरफ से। लेकिन WHO क्या बोला था कि नहीं भाई 20 लाख लोग मरे। 2021 में कितने लोग मरे हैं इसकी प्रॉपर तरीके से कंप्यूटेशन अभी हुआ नहीं है WHO की तरफ से। लेकिन एक रिपोर्ट छप गई न्यूयॉर्क टाइम्स में जिसने ये बोला कि WHO के एस्टिमेट ये बताते हैं कि इंडिया के अंदर अकेले 40 लाख लोग मरे हैं कोविड से, 4 मिलियन डेथ्स, जबकि इंडिया का जो ऑफिशियल डेथ फिगर टॉल है वो है 5.2 लाख। अब इस बात को लेके इंडियन सरकार को आ गया गुस्सा, आएगा भी। भारत सरकार यहाँ पे ऑफिशियल फिगर दे रही है 5.2 लाख का, और इस ऑफिशियल फिगर के साथ भारत सरकार ये पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रही है कि ग्राउंड लेवल पे हमने वेस्टर्न कंट्रीज से ज्यादा अच्छा परफॉर्म किया है कोविड की पेंडेमिक में, कोविड, कोविड की डीलिंग में। और वहीं पे न्यूयॉर्क टाइम्स छाप रहा है कि WHO के एस्टिमेट के हिसाब से इंडिया में 40 लाख लोग मर गए, इंडिया बोल रहा है 5.2 लाख लोग मरे। तो ये भैया एक्स्ट्रा चेंजेस कैसे आ रहे हैं? हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री का ये बोलना है कि WHO mathematical extrapolation को इस्तेमाल कर रहा है, एजम्पशंस के बेसिस पे 40 लाख मौतें दिखा रहा है, जबकि हमारे यहाँ पे 40 लाख मौतें नहीं हुई हैं। हालांकि WHO का बोलना है कि भाई इंडिपेंडेंट एस्टिमेट्स होने चाहिए, भारत सरकार कहीं ना, अब WHO सीधे तो नहीं बता रहा है, लेकिन जो रिपोर्ट निकल के आ रही है उससे तो भाई देखो यही पता चल पा रहा है। तो इंडिया बता रहा है कि हमने वेस्टर्न कंट्रीज से अच्छा परफॉर्म किया है कोविड पैंडेमिक की डीलिंग में। WHO बोल रहा है कि नहीं भैया आपके यहाँ 8 गुना ज्यादा डेथ हुई जितनी आप रिपोर्ट कर रहे हो। अब बात यहाँ पे यह है कि इंडिया की हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करिए तो नो डाउट बहुत सी वेस्टर्न कंट्रीज से जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कम अच्छा है। ट्रेडिशनली हम लोग हेल्थ सेक्टर में काफी पीछे रहे हैं, डिस्पैरिटी हेल्थ सर्विसेज में अक्रॉस स्टेट्स बहुत ज्यादा रही है, लेकिन फिर भी रिसेंटली हमने अपना हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा किया है कोविड की वजह से, thanks to Covid लोग मरे लेकिन कम से कम हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ा अच्छा हुआ, और कहीं ना कहीं जो मेडिकल रजिस्ट्रेशन है डेथ के वो भी इंप्रूव हुआ है।
जैसे कि 2019 तक medical registration of deaths in India 92 percent पे था। तमिलनाडु, केरला और मिजोरम जैसे स्टेट्स में 100 परसेंट डेथ रजिस्ट्रेशन होता है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे यह है कि डेथ किस वजह से हुई, ये रीजन प्रॉपर तरीके से इन स्टेटों में भी डॉक्यूमेंट नहीं होता। तो तमिलनाडु, केरला, मिजोरम में अगर किसी की मृत्यु होती है तो उस मृत्यु को रिपोर्ट किया जाएगा, सर्टिफाई किया जाएगा, प्रॉपर तरीके से गवर्नमेंटल रिकॉर्ड्स में उसकी एंट्री होगी। ये बात बिल्कुल सच है। लेकिन वो मृत्यु किस वजह से हुई, सर्टिफाइड कॉज क्या था डेथ का, इस चीज को जल्दी डॉक्यूमेंट नहीं किया जाता, ठीक है ना, ओवरऑल इन स्टेटों में भी। फिर अगर आप बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश स्टेट में चले जाओगे तो वहाँ पे तो 67 परसेंट डेथ आप कह सकते हो रिकॉर्ड होती है, मतलब 33 परसेंट डेथ रिकॉर्ड ही नहीं होती है और सर्टिफाई और कम होती है, मतलब डेथ की वजह क्या थी ये तो और कम डॉक्यूमेंट किया जाता है। तो इससे क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि भाई हमारे हेल्थ सिस्टम में डेथ की रिपोर्टिंग को लेके कुछ इश्यूज हैं और इन इश्यूज को बाहर के ऑर्गेनाइजेशंस ओपनली कोट कर रहे हैं। पैंडेमिक की वजह से जो हमारे हेल्थ सिस्टम है उसके ऊपर एक एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ा। अब इस प्रेशर में कितने लोग एग्जैक्टली मरे इसका एक एग्जैक्ट काउंट रख पाना बहुत मुश्किल है। तो भाई देखो, एग्जैक्ट काउंटिंग तो हम कर नहीं सकते, कम से कम रिसर्चर्स इनडायरेक्ट मेथड का इस्तेमाल करके एक एस्टिमेट तो दे सकते हैं टॉल का, कम से कम ऑफिशियल एस्टिमेट्स एक एक्यूरेट पिक्चर तो दें। बेसिकली ऑथर की जो वहाँ पे लाइनिंग है ना, जो वर्डिंग्स है, वो ये पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रही है कि जो सरकार 5.2 लाख का फिगर दे रही है ये कम है, ये फिगर ज्यादा है। अब WHO का 40 लाख सही है कि नहीं है वो एक अलग बात है, इसके बारे में यहाँ पे कोई भी बात नहीं की पा रही है। लेकिन फ्यूचर में आने वाले समय के लिए, फ्यूचर जनरेशंस के लिए ये जरूरी है जानना कि भाई इंडिया में medical registration of death proper हो और उस रजिस्ट्रेशन के साथ ये भी डॉक्यूमेंट किया जाए कि ये डेथ एक्चुअली में किस वजह से हुई है, ठीक है ना। तब जाके हम प्रॉपर तरीके से ये डॉक्यूमेंट कर पाएँगे कि भाई हमारे हेल्थ सिस्टम किस प्रकार से काम कर रहे हैं, अगर एक्सेस डेथ हो रही है तो वो किस वजह से हो रही है, जर्नलिस्ट और ओवरऑल जो मेडिकल प्रैक्टिशनर्स है वो इन डेथों को प्रॉपर तरीके से रिपोर्ट कर पाए। इससे इंडिया के हेल्थ कंडीशंस लॉन्गर टर्म में और अच्छे हो जाएँगे। ये सब बातें यहाँ पे बताई गई हैं। अगले आर्टिकल से चलते हैं, demolition drive violate international law. Ramnavami के प्रोसेशंस के दौरान देश के अलग अलग हिस्सों में दंगे हुए। खरगोन मध्य प्रदेश की कहानी मैंने आपको इससे पहले की वीडियो में बताई थी। मध्य प्रदेश के अंदर ऐसा बताया गया है कि जो रायोटर्स थे, जिन्होंने रायोटिंग की है, उनके हाउसेस को बुलडोज करके गिराया जा रहा है। जब राज्य की सरकार से पूछा गया कि भाई आप क्यों बुलडोज करके हाउसेस को गिरा रहे हो, तो राज्य की सरकार ने बोला कि देखिए ये इलीगल इंक्रोचमेंट्स थे, यहाँ पे इलीगल घर बना रखे थे, ये जमीन इनकी नहीं है, घर इन्होंने इलीगल तरीके से बना रखा था, इसलिए हमने यहाँ पे गिरा दिया। लेकिन ओवरऑल यहाँ पे कुछ सवाल उठ के आ रहे हैं कि क्या सिर्फ मुस्लिम्स के घर गिराए जा रहे हैं या कुछ हिंदुओं के घर भी गिराए गए। अगर इलीगल इंक्रोचमेंट था तो इन घरों को गिराने का ऑर्डर क्या पहले आया था? अगर पहले आया था तो पहले एग्जीक्यूट नहीं हुआ, अब क्यों एग्जीक्यूट हो रहा है रायोटिंग के बाद? या फिर इलीगल इंक्रोचमेंट्स को गिराने का ऑर्डर अभी रिसेंटली रिलीज किया गया है। इन सब चीजों को लेके कुछ सवाल उठाए गए हैं यहाँ पे मध्य प्रदेश के अंदर।
तो ये जो bulldozing मशीन्स हैं, ऑथर इनको new systems of brute state power बता रहा है और कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर के अगेंस्ट बता रहा है। यहाँ पे आप जस्टिस को क्विक और कोल्ड सर्व कर रहे हो, लेकिन ये जो जस्टिस को सर्व करने का तरीका है ये कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर के अगेंस्ट है। और इसी तरीके का एक एग्जाम्पल उत्तर प्रदेश से भी निकल के आया था, ऐसा ऑथर बोल रहे थे। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 के अगेंस्ट जब उत्तर प्रदेश में प्रोटेस्ट चल रहे थे तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने भी ऑर्डर्स किए कि जिन लोगों ने पब्लिक प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय किया है उनके घर वगैरह को सीज कर लो, उनके घर वगैरह को बुलडोज कर दो। इस प्रकार के ऑर्डर्स पहले भी निकल के आए थे। इसके लिए एक प्रॉपर एक्ट पास किया था उत्तर प्रदेश की सरकार ने, Uttar Pradesh recovery of damages to public and private property act 2020। तो क्या इस प्रकार से जो लोग, देखो जो लोग रायोटिंग कर रहे हैं, जो लोग पब्लिक प्रॉपर्टी तोड़ रहे हैं, जो गलत तरीके से दंगा फसाद कर रहे हैं, वो तो यहाँ देखो गलत है ही, उनकी गलती है ये बात तय है, लेकिन उनको अकाउंटेबल ठहराने के लिए अगर सरकार उनके घर बुलडोज करने लगे या उनसे पैसा वसूलने लगे, क्या ये इंटरनेशनल लॉ ऑब्लिगेशन के हिसाब से है? इस बात के ऊपर इस पर्टिकुलर आर्टिकल में क्वेश्चन उठाया जा रहा है। बहुत से लोग यहाँ पे इस बात पे क्वेश्चन करेंगे कि भाई दंगा फसाद कौन से बेसिस पे कर रहे हो, ठीक है, वो एक क्वेश्चन है, लेकिन ऑथर बोल रहा है कि वो क्वेश्चन एक बार को अलग है। यहाँ पे आप दंगा फसाद करने वालों से बदला निकालने के लिए उनका घर तोड़ दो, ये सही नहीं है। अब इसके लिए ऑथर कह रहा है कि ये article 21 of the Indian constitution का वायलेशन है, फिर article 25 of the universal declaration of human rights का वायलेशन है, या article 25 of universal declaration of human rights क्या बोलता है, everyone has the right to a standard way of living adequate for health and wellbeing of family including food, clothing, housing and medical care. मतलब सबके पास राइट है कि वो एक डिसेंट तरीके से रह सकता है, खाना पीना खा सकता है, घर के अंदर रह सकता है। तो अगर आप किसी का घर गिरा रहे हो मतलब आप लॉ को वायलेट कर रहे हो। फिर यहाँ पे कोट कर रहे हैं author article 11.1 of the international covenant on economic, social and cultural rights, जिसमें सबको एक एडिक्वेट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का अधिकार दिया गया है, डिग्निटी के साथ रहने का अधिकार दिया गया है, फूडिंग, क्लोथिंग और हाउसिंग का अधिकार दिया गया है। इसी आर्टिकल 11.1 के अंदर कंट्रीज के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली गई है कि ये अधिकार वायलेट ना हो, लोगों को एडिक्वेट हाउसिंग मिले। तो ऑब्वियस सी बात है, अब अगर यहाँ पे किसी के घर तोड़े जा रहे हैं तो मतलब आर्टिकल 11.1 ऑफ द आईसीईएससीआर मतलब international covenant on economic, social and cultural rights को वायलेट किया जा रहा है। अगर आर्टिकल 11.1 के एप्लीकेशन को आपको रोकना है तो रिस्ट्रिक्शंस आप लगा सकते हो आर्टिकल 4 के अंदर ऑफ द आईसीईएससीआर, लेकिन ये रिस्ट्रिक्शंस कंपैटिबल होना चाहिए ओवरऑल सोसाइटल जनरल वेलफेयर से। तो ऑथर यहाँ पे बोल रहा है कि किसी के घर को बुलडोज करना ओवरऑल सोसाइटल जनरल वेलफेयर के साथ सेट नहीं बैठेगा। तो अब कुछ लोग बोलेंगे कि भाई तुम तोड़ा फाड़ी मचाओगे तो तुम्हें तोड़ा फाड़ी रोकने के लिए तुम्हारे खिलाफ एक्शन तो लेना पड़ेगा, तो इस एक्शन को क्या जस्टिस बताया जा रहा है? तो ऑथर बोला कि नहीं भाई, ICESCR universal declaration of human rights और आर्टिकल 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इसे आप जस्टिस बिल्कुल भी नहीं बोल सकते। Arbitrary interference in individuals right to property यहां पे नहीं हो सकता। फिर यूडीएचआर के आर्टिकल 12 को यहां पे कोट किया जा रहा है, no one shall be subjected to arbitrary interference with its privacy.
फैमिली होम और करस्पॉन्डेंस। फिर article 17 of the International Covenant on Civil and Political Rights को कोट किया जा रहा है, जो कि बोलता है कि सबके पास अधिकार है प्रॉपर्टी ओन करने का और उनकी प्रॉपर्टी से उनको आर्बिट्रेरली अलग नहीं किया जाएगा। तो ये सब इंटरनेशनल लॉज के बेसिस पे ये जो बुलडोजर के थ्रू लोगों के घर वगैरह गिराए गए एलिजिडली उन लोगों के जो कि रायोटिंग में इन्वॉल्व थे और ज्यादातर बताया जा रहा था कि मुस्लिम्स हैं, क्या ये गलत है? ये बिल्कुल गलत है, ऐसा ऑथर यहाँ पे बोल रहा है। हालाँकि कुछ लोग ये भी बोलेंगे कि भाई ये लोग आके पब्लिक प्रॉपर्टी तोड़ते हैं, पुलिस की जो जीपें हैं उनको जला देते हैं, भून देते हैं, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स में आग लगाते हैं, नुकसान करते हैं गवर्नमेंट एक्सचेकर का, तो इनके खिलाफ एक्शन तो लेना ही पड़ेगा। तो अब आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ कि भाई आपका क्या यहाँ पे व्यू पॉइंट है, क्या सच में यहाँ पे कोई रायोटिंग कर रहा है और अगर मॉब वायलेंस में वो इन्वॉल्व है तो उसके खिलाफ इस प्रकार का स्टेप लेना सरकार के द्वारा क्या सही है? हालाँकि सरकार ने ये नहीं बोला है कि उन्होंने ऐसा स्टेप लिया, सरकार के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है अलग अलग लोगों के द्वारा, जैसे यहाँ पे इल्जाम लगा रहे हैं प्रभाष रंजन साहब। तो अपने व्यू पॉइंट भी आप यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाना। प्लस यहाँ पे ऑथर ये भी बोल रहे हैं कि यहाँ पे जुडिशरी को इंटरवीन करना चाहिए। जुडिशरी को क्यों इंटरवीन करना चाहिए? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स वायलेट हुए हैं, Bachan Singh versus state of Punjab, Vishakha versus state of Rajasthan, Puttaswamy versus Union of India, इन सब में फंडामेंटल राइट्स को गारंटी किया गया, ये फंडामेंटल राइट्स यहाँ पे वायलेट हो रहे हैं, इसलिए जुडिशरी को इंटरवीन करना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करना चाहिए। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए एज अ ब्यूरोक्रेटिक माइंडसेट कि आपके हिसाब से यहाँ पे जो कुछ भी हो रहा है क्या सही है क्या गलत है। अगर ये गलत है तो जो रायोटर्स हैं उनको किस प्रकार से सजा दी जाए, इसके बारे में भी अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Thank you for watching friends, आज के एडिटोरियल में इतना ही। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाइएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, and if possible for you friends click the join button. Have a great day, good bye.